दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे gokshuradi guggul के बारे में, जो कि यूरिन से संबंधित समस्याओं यानी मूत्र से संबंधित समस्याओं के लिए एक फायदेमंद मेडिसिन है। इसके अलावा भी इसके और भी बहुत सारे फायदे हैं जो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। तो फिर आइए जानते हैं कि क्या है इसकी खास बात, इसके फायदे क्या हैं, इसे आपको कैसे इस्तेमाल करना है, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, कौन-कौन इसे ले सकता है, इसके साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं और भी सब तरह की जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो इसीलिए इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। देखिए, सबसे पहले अगर बात करें Patanjali gokshuradi guggul के प्राइस की, तो इसका प्राइस सिक्सटी सिक्स रुपये है, यानी छियासठ रुपये, जिसमें आपको अस्सी टैबलेट यानी अस्सी टैबलेट देखने को मिलती हैं। और आप इसे किसी भी Patanjali स्टोर से खरीद सकते हैं या फिर मेरे द्वारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई ऑनलाइन लिंक से भी आप इसे परचेज कर सकते हैं। तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके फायदों के बारे में। देखिए, इसका इस्तेमाल खासकर पेशाब से जुड़े हुए जो भी रोग होते हैं, जैसे पेशाब का रुक रुक कर आना, बार बार पेशाब आना, पेशाब में जलन होना, पेशाब में बदबू आना, पेशाब करते वक्त देर तक पेशाब ना आना, पेशाब में कठिनाई, पेशाब को रोक नहीं पाना, पेशाब कम आना, पेशाब का कमजोर प्रवाह, पेशाब में इन्फेक्शन, तो इस टाइप की यूरिन से संबंधित समस्याओं में gokshuradi guggul फायदेमंद रहती है। इन सब रोगों में gokshuradi guggul लेने की सलाह वो दी जा सकती है। इसके अलावा ये किडनी के फंक्शन को ठीक करती है, प्रजनन अंग, मूत्राशय और मूत्र मार्ग को हेल्दी बनाने का काम करती है। ये पित्त को कम करती है, पाचन शक्ति सुधारकर भूख भी बढ़ाती है और कब्ज यानी कॉन्स्टिपेशन को दूर करने का काम करती है। इसके अलावा किडनी में स्टोन की समस्या या फिर बार-बार स्टोन बनने की समस्या है तो उसमें भी ये फायदा करती है। दोस्तों, इसके अलावा इसके इस्तेमाल से गठिया, ऑस्टियोआर्थराइटिस, यूरिक एसिड और जोड़ों के दर्द में भी फायदा है वो देखने को मिलता है। तो देखा आपने gokshuradi guggul के कितने सारे फायदे हैं। दोस्तों, ये आपके लिए इसलिए इतना ज्यादा फायदेमंद है क्योंकि इसके अंदर बेहद बेहतरीन जड़ी बूटियां जैसे गोखरू, शुद्ध गुगलू, सौंठ, मिर्च, पिपली, हरड़, बहेड़ा, आंवला, नागरमोथा, ये सब महत्वपूर्ण इंग्रेडिएंट्स इसमें शामिल हैं और इन्हें घी में प्रोसेस है वो किया गया है। तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके डोज के बारे में, यानी आपको इसे कैसे लेना होता है। तो देखिए, इसकी आपको दिन में दो टैबलेट लेने की सलाह वो दी जाती है, यानी आपको इसकी एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट शाम को लेनी है। आपको इसे खाना खाने के बाद लेना होता है।
और आप इसे नॉर्मल पानी के साथ ले सकते हैं। दोस्तों देखिए, डिपेंड करता है कि आपकी प्रॉब्लम कैसी है, प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग ही डोज घटाए या फिर बढ़ाई जा सकते हैं। तो इसीलिए मैं तो आपको यही सलाह देना चाहूँगा कि इसे लेने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें। दोस्तों अगर बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट की तो देखिए इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता, लेकिन फिर भी इसे लेने के बाद अगर आपको कुछ भी हेल्थ में इशू लगता है, आपका पेट खराब, आपको कुछ पेट में गड़बड़ वगैरह कुछ ऐसा फील होता है, तो आप इसे लेना बंद भी कर सकते हैं या फिर अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। हालांकि इसका आपको कोई भी साइड इफेक्ट जो है वो देखने को नहीं मिलता। देखिए इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन अगर बात करें बच्चों की तो ये बच्चों के लिए मेडिसिन नहीं है। अगर बच्चों को देना है तो पहले डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। इसके अलावा जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं उन्हें भी इसे नहीं लेना है बिना डॉक्टर की सलाह लिए बिना, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान अननेसेसरी कोई भी मेडिसिन लेना है वो सही नहीं होता। तो इसीलिए इस बारे में पहले डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। तो दोस्तों ये थी gokshuradi guggul के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो इस gokshuradi guggul को लेकर तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा पूछ सकते हैं। देखिए अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.